हो सकता है।
तो यानी कि आप बता रहे हैं कि ये जो संख्या है मौत के आंकड़ों की वो बढ़ सकती है और वो बारह भी हो सकती है, लेकिन जो बाकी दो हैं उनके हालत के बारे में क्या जानकारी इस वक्त है?
और फिलहाल देखिए, Tamil Nadu सरकार की ओर से उच्चतम स्तर के इलाज के आदेश इनको दिए गए हैं। वेलिंगटन हॉस्पिटल में, वेलिंगटन हॉस्पिटल आर्मी हॉस्पिटल में इनका इलाज चल रहा है घायलों का।
हम्म
और इसके अलावा Tamil Nadu सरकार की ओर से यह भी आदेश दिए गए कि उच्चतम स्तर के रिलीफ एंड रेस्क्यू मटेरियल, जो बचाव की जो सामग्री है, उनको उनको हादसे की जगह तक पहुंचाया जाए।
हम्म
क्योंकि बहुत बड़ा ये Helicopter था, डबल इंजन का Helicopter था, पूरी की पूरी जो साइट आप तस्वीरों में देख सकती हैं मलबे में तब्दील हो चुकी है।
बिल्कुल।
नीलगिरी पहाड़ी की अगर हम बात करें तो इसकी खासियत ये है कि जितने ऊंचे इसके पहाड़ हैं उतने ऊंचे वहाँ पर घनत्व में, बहुत ज़्यादा घनत्व में पेड़ भी है। तो जब वो मलबे पेड़ से, मिट्टी से पूरी तरीके से चिपक गए हैं, तो ऐसे में ये कोई बहुत आसान रेस्क्यू ऑपरेशन नहीं है, एक विशिष्ट तरीके का अभियान चलाना चाहिए।
हम्म हम्म
इसीलिए वन मंत्री Tamil Nadu के रामचंद्रन खुद मौके पर मौजूद है और रेस्क्यू ऑपरेशन की देखरेख चल रहे हैं। अभी फिलहाल प्राथमिकता यही है कि घायलों को उच्चतम स्तर का इलाज मिले।
आप अमित मेरे साथ बने रहेगा। ये तस्वीरें मैं जरा दिखाना चाहती हूँ जो घटनास्थल की है, जो बता रही हैं कि कितना भीषण यह हादसा रहा होगा। समझिए कि जब ये हादसा हुआ तब वहां सिर्फ आग के शोले नजर आ रहे थे और बहुत देर तक ये शोले यूं ही जलते रहे। और जिसमें जानकारी पहले ये आई कि दो की मौत हुई है, लेकिन धीरे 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 ये आंकड़ा बढ़कर एक दर्जन तक हो चुका है। बारह लोगों की जान गंवाने की जानकारी आ रही है। कंफर्म जो आंकड़ा है वो अभी तक ग्यारह का है, बाकी दो की हालत भी बहुत क्रिटिकल है। CDS Bipin Rawat को लेकर लगातार जानकारी खोजी जा रही है कि उनकी तबीयत, उनके बारे में कोई जानकारी मिले, लेकिन फिलहाल उनके बारे में कोई जानकारी नहीं है। इस वक्त अमित हमारे साथ जुड़े हैं। अमित, CDS Bipin Rawat के बारे में कोई जानकारी?
देखिए, अभी फिलहाल उनके बारे में गंभीर हालत में उनको भर्ती कराया गया है, अस्पताल में उनको उचित इलाज दिया गया है और पूरी की पूरी क्या स्थिति है, परिस्थिति है, रक्षा मंत्री के बयान के बाद ही यह साफ हो जाएगा। संसद में वह इस बारे में बयान देंगे। इसके अलावा जो मृतक हैं उनकी पार्थिव शरीर को कब और कहाँ ले आया जाएगा इस बारे में भी स्टेटमेंट देंगे। खुद रक्षा मंत्री ने घर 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 की घर का दौरा किया है, सीडीएस के घर का, उनके परिजनों से, उनके करीबी लोगों से मुलाकात की। तो बहुत संवेदनशील मामला है और बेहद संवेदनशीलता से केंद्र सरकार इस पूरे के पूरे मामले को देख रही है। एक ओर राहत और बचाव कार्य है वो पुरजोर चल रहा है, तो दूसरी ओर संवेदनशील तरीके से केंद्र सरकार देख रही है। परिजनों के से बात करने के बाद, आला अधिकारियों से ब्रीफिंग देने के बाद, पीएम को सूचित करने के बाद, कैबिनेट में सूचित करने के बाद फिर रक्षा मंत्री संसद में इस पूरे के पूरे मामले में बयान देंगे।
जी राजीव नैन भी हमारे साथ डिफेंस एक्सपर्ट भी जुड़े हुए हैं। राजीव नैन साहब, सबसे ज्यादा जो लोग जानना चाहते हैं इस हादसे के बारे में वो ये कि आखिर इस हादसे की वजह क्या होगी, क्योंकि इनिशियली जो जानकारी आ रही है वो बहुत ज्यादा जो वेदर है वो कह रहे हैं कि बहुत खराब था, इस वजह से यह हादसा हुआ हो सकता है।
आप मेरे से पूछ रहे हैं?
जी।
मेरा नाम कर्न आ, मेरा नाम कर्नल तेज टिकू है एक्चुअली, तो मैं कर्नल नैन नहीं हूँ। देखिए, मुझे नहीं लगता है कि मौसम इतना ख़राब था वहाँ पर कि एक मी सेवनटीन Helicopter जो एक बहुत ही आधुनिक Helicopter है, टेस्टेड और ट्राइड Helicopter है और पिछले कई सालों से हमारे सेना और वायुसेना में काम कर रहा है, इसके लिए ऐसा वेदर मेरे ख्याल से एक चैलेंजिंग सिचुएशन नहीं थी।
हम्म।
आ, लेकिन आ, क्या ये वेदर की आ, वेदर की वजह से हुआ या कुछ और टेक्निकल फेलियर था या कुछ और बात थी, क्योंकि जब CDS एक Helicopter में होते हैं और उसका फिर हादसा इतना ज़बरदस्त हो जाता है तो आप के हर एक चीज़ की शंका रहती है कि ऐसा कैसे हुआ।
बिल्कुल।
लेकिन ये डेफिनेट तौर पर बोलना कि वेदर की वजह से ये हादसा हो सकता है, हुआ हो, मुझे नहीं लगता अभी हम उस नतीजे पर पहुंच सकते हैं।
जी बिल्कुल। रवि भी हमारे साथ जुड़ गए हैं। रवि, इस वक्त जानकारी है कि राजनाथ सिंह मुलाकात करके CDS Bipin Rawat के परिवार के सदस्यों से वहां से निकल चुके हैं और थोड़ी देर में उनका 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 संबोधन भी होना है इस वक्त सदन में, वो भी हम लगातार निगाह बनाए हुए हैं। मैं आपके पास आऊं उससे पहले मैं अमित का रुख करना चाहती हूं। अमित, कितनी देर में अपनी बात को रखेंगे राजनाथ सिंह?
देखिए, प्रस्तावित समय उनका यही है कि अब से थोड़ी देर में है, क्योंकि इससे लगातार कार्यक्रम में परिवर्तन की भी संभावना है। इससे पहले खबर ये आ रही थी खुद रक्षा मंत्री जाएंगे, हादसे की जगह पर जाएंगे, लेकिन फिलहाल अभी यहाँ पर बैठ के जो जो संबंधित अधिकारियों को निर्देश देना और तमाम लोगों को चीज़ों को समन्वय समन्वय करना, उसका काम देख रहे हैं और संसद में भी वह बयान दे सकते हैं। तो हमें ये इंतज़ार करना होगा, अब से थोड़ी देर में संसद में आते हैं और पूरी संभावना वो बयान दे सकते हैं और पूरी परिस्थिति बताएंगे, किन परिस्थितियों में हादसा हुआ, जांच के आदेश किस तरीके के दिए गए और सबसे ज़रूरी चीज़ घायलों को किस तरह का इलाज दिया जा रहा है।
जी, और कर्नल तेज टिक्कू साहब भी हमारे साथ बने हुए हैं। कर्नल तेज, सबसे अहम बात यह है कि ब्लैक बॉक्स किसी भी प्लेन क्रैश के बाद बहुत महत्वपूर्ण हो जाता है, तो उससे किस तरह की जानकारियां मुमकिन है कि मिल जाए, एंड मोमेंट पर क्या कुछ हुआ होगा?
देखिए, ब्लैक बॉक्स में आपको कंप्लीट इंफॉर्मेशन है जब से फ़्लाइट टेक ऑफ होती है और जब से वो लैंड होती है या उसका क्रैश हो जाता है, तो उसमें सब टेक्निकल पैरामीटर्स रिकॉर्ड होते हैं। उसमें जो पायलट अपने बेस से बातचीत करता रहता है उसके रिकॉर्ड रहते हैं और जो जिस फ्लाइट पाथ पर वो चल रहा है Helicopter, उस फ्लाइट पाथ की वो जानकारी उसमें दर्ज हो जाती है। तो आपको तकरीबन तकरीबन हर एक चीज़ मिल जाता है जिसमें आप ये अंदाज़ा लगा सकते हैं बाकी आ, बाकी प्रूफ्स के साथ कि Helicopter के साथ घटना किस प्रकार से हुई और क्यों हुई और कहाँ एग्जैक्टली हुई। ये सब चीज़ें हमें ब्लैक बॉक्स अगर मिल जाता है तो उसमें ये सब चीज़ें रिकॉर्ड हो जाती है। और मुझे लगता है Helicopter Crash में तो ये आ, आ, हमेशा ही तकरीबन तकरीबन मिलता है, क्योंकि Helicopter एक स्लो मूविंग एयरक्राफ्ट है और आमतौर पर क्या होता है, इसका जो मलबा है, जो क्रैश साइट है, वो इतनी ज़्यादा नहीं होती है बिखरी हुई ताकि आपको बहुत दूर दूर जगह पर ढूंढनी पड़े।
हम्म हम्म
और ये इलाका जो Coonor का इलाका है, मुझे लगता है कि इसमें प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए ब्लैक बॉक्स के मिलने से, जिस पे जिसके बाद इन्वेस्टिगेशन के दौरान इस निष्पक्ष पर पहुंचा जाए कि हुआ क्या एक्चुअली में।
हम्म जी जी हम्म हम्म ठीक है, मैं आपसे आपसे उस लोकेशन जहां पर यह हादसा हुआ है उसकी जटिलताओं के बारे में भी बात करूंगी, लेकिन अमित का रुख कर लेती हूं। अमित, एक ऐसा ऐसा एम आई सेवनटीन Helicopter, ऐसा विमान जिसके बारे में तमाम तरह की खूबियों का जिक्र किया जाता है और जिसके बारे में कहा जाता है कि भारत की ताकत के बारे में अगर जिक्र होता है तो एम आई सेवनटीन का जिक्र होता ही होता है। ऐसे में इस विमान को लेकर यह हादसा हो जाना, इसका मतलब क्या हो जाता है?
देखिए, इसका मतलब साफ तौर पर यही कि आ, जो आ, तकनीकी टीम आ, जिसने इस इसको ओके गो अहेड दिया था, आखिरकार किन परिस्थितियों में इसको उड़ने की इजाज़त दी गई, पहली चीज़। दूसरा, ये डबल इंजन एयरक्राफ्ट है। डबल मतलब कि एक इंजन ख़राब हो जाए तो दूसरा इंजन काम करे, तो तब ऐसी विषम परिस्थिति कैसे आई कि क्रैश हो गया Helicopter. और तीसरा, इस बात को भी देखा जा रहा है चूँकि Tamil Nadu और केरल के आसपास के इलाकों में बहुत ज़्यादा इस बार बारिश हुई है, तो उस बदलते मौसम का, उस बारिश का किस हद तक इस Helicopter की उड़ान में प्रभाव पड़ा होगा, इन परिस्थितियों को भी परखा जा रहा है। और इसीलिए।
प्रधानमंत्री आवास योजना ग्रामीण को 2024 तक जारी रखने के लिए, जिसके ऊपर दो लाख सत्तारह हजार करोड़ रुपए से ज़्यादा खर्च होंगे, और केन बेतवा लिंक प्रोजेक्ट जो पेयजल और सिंचाई योजना और साथ में पन बिजली परियोजना और सोलर प्रोजेक्ट को भी पूरा करेगी, चौवालीस हजार छह सौ पाँच करोड़ रुपए उसके ऊपर।
तो ये तस्वीरें आपको उस हादसे की दिखा रहे हैं जहां पर आ, ये हादसा हुआ है, Helicopter Crash हुआ है। उसके बाद देखिए वहां पर किस तरह इस भीषण हादसे के बाद रेस्क्यू ऑपरेशन को बड़ी रफ्तार दी गई है। लेकिन सबसे अहम बात यह है कि इस पूरे हादसे में बारह लोगों के जान जाने की बात, जिसमें ग्यारह कंफर्म आंकड़ा सामने आ रहा है। अभी दो लोगों की हालत बेहद क्रिटिकल है। सीडीएस रावत के बारे में लगातार जानकारी जुटाने की कोशिश की जा रही है। यही वो जगह है जहां पर ये क्रैश हुआ है Helicopter, और इस क्रैश के बाद पूरा का पूरा जो इलाका है वो राख में तब्दील हो गया है और किसी तरह से इस आग के शोलों को बुझाने की कोशिश की जा रही है। और ये क्रैश हुए जगह की तस्वीरें इस वक्त सामने देख रहे हैं आप, और उनकी पत्नी भी CDS Bipin Rawat की इस Helicopter में सवार थी। और इस बीच हमारे साथ लगातार डिफेंस एक्सपर्ट की एक बड़ी टीम भी मौजूद है जो लगातार हमें बता रही है कि किस तरह से हादसा हुआ होगा। एक ऐसा विमान, एक ऐसा Helicopter जिसके बारे में कहा जाता है कि विपरीत कंडीशंस में ये फ्लाई कर सकता है और जो क्लाउडी वेदर होता है उसमें भी ये ये बहुत ज़बरदस्त इसकी उड़ान के बारे में जिक्र किया जाता रहा है।